YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
नमस्कार, पायस आयुर्वेदा की खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कीर्ति कंसल और स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंद्रजीत कौर। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका। क्या आप चाहते हैं कि आपके घर का हर एक व्यक्ति स्वस्थ रहे? क्या आप चाहते हैं कि आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा बनी रहे? क्या आप चाहते हैं कि घर में जितने भी मतभेद होते हैं वो दूर हो जाए? तो आज के कार्यक्रम में हम बात करेंगे एक ऐसे एलिमेंट की जिससे आपको ये सुख सुविधाएं आपको अवश्य ही मिल सकती है, यानी कि ये अंक आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। आज हमारे साथ स्टूडियो में आयुर्वेदा एक्सपर्ट मौजूद है जिनसे हम बात करेंगे कि वो एलिमेंट कौन सा है जिससे आपको ये तमाम सुख सुविधाएं मिलने वाली हैं। जी मैम।
अ, हम लोग दो तीन दिन से है ना अ, इसी प्रोडक्ट के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, तो आज भी हम उसी पे कंसंट्रेट करेंगे।
जी।
These are the pious elements जो आपको आपके घर को बिल्कुल क्लीन रखेंगे, बिल्कुल हेल्दी एनवायरनमेंट आपको देंगे, सो that आप, आप जो हर सांस के साथ जो आप एयर अंदर ब्रीथ करते हो वो इतनी ज़्यादा साफ और पॉजिटिव हो कि आपको किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा जो है वो आपको अफेक्ट ना कर सके। क्योंकि जब तक आप पॉजिटिव होते हो तब तक आपको कोई भी चीज़ आपको इफ़ेक्ट नहीं कर सकती। आपको कोई भी चीज़ तभी इफ़ेक्ट करती है जब आपका मॉरल डाउन होता है, जब आपकी will power थोड़ी सी कमज़ोर होती है। तो इन सारी चीज़ों का जो है वो सारा इस, इस पायस एलिमेंट जो आपको हर तरीके से आपको पॉजिटिव रखता है।
जी, जैसे कि हम दो तीन दिन से लगातार पायस एलिमेंट के बारे में बात कर रहे हैं कि इससे तमाम तरह की जितनी भी समस्याएं होती हैं वो दूर हो जाती है, लेकिन इन्हीं दो तीन दिनों में हमने एक बात ये भी जानी कि इस पायस एलिमेंट को अगर इस्तेमाल किया जाए तो जो घरेलू मतभेद हैं वो भी दूर हो जाते हैं। तो इसके साथ क्या संबंध है?
हाँ, इस, इसके देखो हर चीज़ का एक रीज़न होता है ना, तो वो होता है कि एक तो हम लोग हमारी जो थिंकिंग है ना उसको जो हम जब दूसरे के साथ वो हमारी फ्रीक्वेंसी नहीं मैच करती ना तो हमारी जो थिंकिंग में डिफरेंस आ जाते हैं।
जी।
तो ये जो जो पायस एलिमेंट्स हैं या कोई भी चीज़ ऐसी हम लोग you, use करते हैं जो हमारे घर को पॉजिटिव रखती है, तो वो आपकी जो एक सोचने की पावर है या जो आपकी फ्रीक्वेंसीज होती हैं उनको मैच करने में हेल्प करती हैं। ये फ्रीक्वेंसी मैच करती है तब भी हारमोनी आती है।
जी।
तो ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ है ये जादू करती है या कुछ ऐसा, ऐसा नहीं है। जो हम लोग कल अ, कोई भी सुपर नेचुरल पावर्स या कोई भी नेगेटिविटी हम लोग एनवायरनमेंट की, की बात कर रहे थे कल जो हम लोग, तो वहाँ पे भी वो सारी चीज़ें जो होती हैं, जब आपकी फ्रीक्वेंसी के साथ कोई चीज़ नहीं मैच करती तब आपको उसका इफेक्ट आता है। जब हर चीज़ आपकी हारमोनी के साथ चलती रहती है तब तक आपको वो, वो कोई डिस्टर्बेंस नहीं क्रिएट कर करती। और आप देखोगे कि घर में भी बहुत सारे लोग अगर होते हैं तो हर इंसान को प्रॉब्लम नहीं होती, उसी इंसान को प्रॉब्लम होती है जिसकी फ्रीक्वेंसी थोड़ी लो होगी, है ना, वो बाकियों के साथ नहीं मैच करेगी या एनवायरनमेंट के साथ भी नहीं मैच करेगी।
हम्म। हम्म। जी।
तो यहाँ पे हम लोग जो पंच तत्व, मैं बा, हमेशा बात करती हूँ, पंच तत्व हमारे जो हैं, पृथ्वी, जल, आकाश, वायु एंड एक आकाश, वायु, पृथ्वी, जल एंड फायर।
हम्म। जी। बाय।
फायर जो मेन एलिमेंट है, है ना, यहाँ पे प्योरिफिकेशन का काम वही करता है।
जी।
तो ये जो पंच तत्व हैं वही अम, हमें हार्मनी में रखते हैं। हर चीज़ का हमारी लाइफ में होना बहुत ज़रूरी है।
जी।
तो यहाँ पे ये जो पृथ्वी भी है आज की डेट में क्यों इतनी वो डिसहार्मनी होती है, क्योंकि हर चीज़ बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड हो चुकी है, अर्थ को हमने डिस्टर्ब कर दिया है।
जी।
तो यहाँ पे अर्थ भी एक मेजर रोल प्ले करती है हमारी डिसहार्मनी में, क्योंकि वो उसकी भी फ्रीक्वेंसी हमने डिस्टर्ब करी हुई है।
जी। हम्म।
तो वो आपकी जो फ्रीक्वेंसीज हैं या आपकी पॉजिटिविटी जो कुछ भी है, क्योंकि अगर मेरे पास कोई चीज़ नहीं होगी तो मैं आपसे लेने की कोशिश करूँगी, है ना।
जी।
मुझे जहाँ तक लगेगा वो मैं, आप इजीली दे देंगे तो ठीक है, नहीं तो मैं आपके, आपसे ज़बरदस्ती लेने की भी कोशिश करूँगी ना।
हम्म। हम्म।
तो जो ये ऐसे ही ये सारे एलिमेंट्स हैं, जब हम, जब उनकी हम लोग फ्रीक्वेंसी डिस्टर्ब करते हैं तो वो हमारे से पॉजिटिविटी लेने की कोशिश करते हैं। हमारे पास जितना सत्व है, सत्व या इम्यूनिटी we call it, वो उसको आपसे लेने की कोशिश करते हैं। जब वो हमें एनवायरनमेंट को वापस देनी पड़ती है तब हम लोग बीमार होते हैं। तो आप देखें, हाँ
यानी कि इस पायस एलिमेंट में वो पंच तत्व शामिल है जिससे कि एक व्यक्ति के शरीर का निर्माण होता है, वो पंच तत्व इसमें शामिल हैं।
बिल्कुल,
और आप बात कर रही थी कि किसी तरह से हमारी जो फ्रिक्वेंसी है वो इम्बैलेंस हो जाती है और फिर हम किसी दूसरे व्यक्ति से उसे लेने की कोशिश करते हैं या फिर छीनने की कोशिश करते हैं, तो क्या इसके लक्षण यही होते हैं कि किसी तरह से नींद से जग जाना, बुरे सपने आना, तो ये यही लक्षण है?
हाँ जी, ये, ये भी लक्षण है। मीन्स इसमें लक्षण को हम लोग ना सीमित नहीं कर सकते वर्ड्स में।
जी।
अ, हर इंसान के डिफरेंट डिफरेंट तरीके से होते हैं। अ, जैसे बहुत लोग हैं बीमार रहने लग जाते हैं, डिप्रेशन आ जाता है, कई बार ये हम लोग सोचते हैं कि हम मेरे कानों में आवाज़ें आती हैं या कुछ ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं।
जी।
तो, तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं जहाँ पे हमें कोई पैथोलॉजिकल रीज़न नहीं समझ आता ना, तो कोई चीज़ें हैं जो बियॉन्ड the word words हैं, हम लोग जहाँ पे हम लोग उसको औषधियों के साथ हम लोग नहीं कंपेयर कर सकते।
और इसी के साथ हमारे कार्यक्रम की पहली दर्शक हमारे साथ जुड़ गई हैं लक्ष्मी पानीपत से। लक्ष्मी, अपनी समस्या रखिए।
हाँ मैम नमस्कार।
नमस्कार जी।
मेरी बेटी है जी वो बहुत ही बीमार रहती है जी।
ओके।
कुछ भी चीज़ खा लेती है घर में बनी हुई या बाहर हुई हुई तली हुई चीज़ कुछ भी खा लेती है जी भी बीमार हो जाती है जी।
उसकी एज कितनी है जी?
हैं?
बेटी की एज कितनी है?
एज उन्नीस उन्नीस साल की हो रही उन्नीस उन्नीस साल की मैम।
उन्नीस साल की। और कब से बीमार रह रही है?
हाँ। क्या मैम?
कब से बीमार रह रही है आपकी बेटी?
वो बीमार जी कम से कम चार पाँच साल हो गए मैम।
ओके, चार पाँच साल हो गए। तो मुझे लगता है एक तो उनका थोड़ा सा स्टमक अपसेट है है ना? अ, जैसे आप कह रहे
मैम उसका ना जैसे पैरों में दर्द बहुत रहता है बहुत ही ज़्यादा दर्द रहता है कमर में दर्द रहता है।
मैम वो तो इसलिए रहता है ना क्योंकि वो बीमार रहती है और जो खाना खाती भी है वो खाना एसिमिलेट प्रॉपर नहीं हो पाता है ना। थोड़ा बहुत जो आप कह रहे हो कि वो उ, उ, मतलब कुछ भी खा खा नहीं पाती, तो जितना वो थोड़ा सा खा भी लेती है वो प्रॉपर एसिमिलेट नहीं हो पाता है ना।
हाँ हाँ मैम।
हमारी जो बाकी की धातुएँ हैं उनका रस से जो निर्माण होता है तो वो पूरा प्रोसेस उसका नहीं ठीक आ, मतलब प्रॉपर नहीं हो पाता, इसलिए वो उसके पैरों में भी दर्द है, इसलिए उसकी पूरी बॉडी में भी दर्द हो, होता होगा, है ना।
हाँ मैम मैं हाँ मैम। बॉडी में भी पूरी में दर्द है मैम पेट में भी दर्द रहता है जो पेट पानी की भी बहुत प्रॉब्लम है मतलब थोड़ी है।
मैम देखिए उसको यहाँ से तो मैं यही गाइड कर सकती हूँ, आप उसको कोई लिवर टॉनिक दें और जो भी है न, है ना।
हाँ।
और अगर आप आके, क्योंकि चार साल मीन्स एक क्रॉनिक प्रॉब्लम है ना, लंबी बीमारी हो गई है, तो अ, उसको अच्छे तरीके से उसकी पल्स वगैरह डायग्नोज करनी पड़ेगी कि कहाँ कहाँ पे उसके जो बेसिक्स हैं कहाँ पे डिस्टर्ब हो चुका है उसका, है ना। तो हमें अब आप सोचो कि एबीसी से शुरू करना पड़ेगा, जब तक आप नहीं आ पाते या आप, तब तक आप उसको कोई भी लिवर टॉनिक आप जरूर देते रहें,
अच्छा मैम। हाँ। ठीक है मैम।
ठीक है। लिवर टॉनिक आप देते रहो और पायस एलिमेंट्स अगर आप मंगवा के घर में फ्यूमिगेशन करते हो तो अच्छी बात है, अगर ये नहीं भी मंगवा पाते तो घर में आप सिर्फ नमक और फिटकरी का पोछा लगाना शुरू करें, उससे भी आपको रिजल्ट मिलने शुरू होंगे, आपकी बेटी काफ़ी ठीक होना शुरू हो जाएगी।
ठीक।
उस उस पे कुछ कुछ उसमें ना उसकी will power थोड़ी सी कमज़ोर लग रही है मुझे बच्चे की।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। इसी के साथ जितने भी दर्शक ये कार्यक्रम देख रहे हैं हमारे साथ फोन लाइन से जुड़ सकते हैं, तो टीवी स्क्रीन पर नंबर लगातार फ्लैश हो रहे हैं, इन नंबरों के द्वारा आप हमें फोन कर सकते हैं और हमारी आयुर्वेदा एक्सपर्ट के सामने अपनी समस्या रख सकते हैं और उसका समाधान ले सकते हैं। तो हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की। अ, मैम, मैं चाहती हूँ कि हमारे दर्शकों को एक बार फिर से बताएं कि इसको इस्तेमाल किस तरह से किया जाता है।
हाँ, इसको इस्तेमाल करने के लिए हमें चार या पाँच ग्राम, वो एक चम्मच हो जाता है घर पे, हम लोग जिससे सब्जी वगैरह सर्व सर्व करते हैं ना, सर्विंग सर्विंग स्पून हम लोग बोलते हैं उसको, उतना उन्होंने लेना है और उसको किसी भी पात्र में जला सकते हैं।
जी जी। जी।
जैसे मैं ये बोलती हूँ कि जैसे हम लोग सुबह उठ के दीप जलाते हैं, आरती करते हैं या कुछ भी, तो उस टाइम भी ये जला सकते हैं, वो एक नियम सा बन जाता है हमारा।
हम्म। हम्म।
तो वो उस टाइम सुबह जला सकते हैं या फिर शाम को आ, आके कई लोग हैं रात को भी पूजा करते हैं तो रात को सनसेट के बाद आके भी वो उस टाइम भी फ्यूमिगेट कर सकते हैं। तो इसके दोनों पर्पज़ हैं, एक तो इससे आप जो जो जलाते हैं वो एक पर्पज़ आपका सॉल्व हो जाता है, क्योंकि ये थोड़ी देर पहले जो जितने भी मटेरियल है वो जलता है, वो रोशनी देता है, उससे आप आरती भी कर सकते हो, उससे आप मीन्स आप आपकी आरती हो गई, आपकी पूजा हो गई और आपका घर की भी आपकी साफ सफाई हो जाती है इससे, ठीक है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
तो इसको आपने सुबह शाम अगर दोनों टाइम जलाते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो एक टाइम भी अगर आप कर लेते हो तो मतलब बहुत ही अच्छा है।
अ, मैम मेरे जहन में एक सवाल आ रहा है कि किसी तरह से जिस तरह से काफ़ी देखा जाता है कि काफ़ी लोगों को धुएं से प्रॉब्लम होती है, तो क्या ये कोई प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है?
हाँ, सीरिय ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया है। जी हाँ, ये ना अगर किसी को सिर्फ उसी इंसान को थोड़ी सी प्रिकॉशन लेनी है कि उसने खुद नहीं जलाना, जिसको कोई अस्थमा की प्रॉब्लम हो, ठीक है, उसने डायरेक्ट इसके फ्यूम्स नहीं लेने हैं, ये घर में जला दो, बहुत अच्छा है।
हम्म। हम्म।
धीरे धीरे उसका अगर अस्थमा वगैरह भी है तो वो सारे लंग्स उसके क्लीन हो जाते हैं।
हम्म। तो इसी के साथ हमारे अगले दर्शक अशोक चंडीगढ़ से हमारे साथ जुड़ गए हैं। अशोक, अपनी समस्या रखिए।
वो आँखों की नसें सूख गई हैं।
ओह ओके, आपकी एज कितनी है?
सिक्सटी फोर है एज।
Sixty Sixty four.
four.
आपके लिए दो चीज़ें हैं सर।
हाँ जी।
एक तो आप स्टीम लेंगे ज़रूर।
अच्छा जी।
स्टीम जब हम इनहेल करते हैं
हाँ जी।
तो उसके जो वेपर्स होते हैं ना,
हाँ जी।
तो वो आपकी जितनी भी हमारी अंदर इंटरनल हमारी जो नर्व्स होती हैं उनको लुब्रिकेट करते हैं,
ठीक है जी।
ठीक है। तो आप वो ना मेरे से मेडिसिन ज़रूर मंगवा लेना, क्योंकि आपके लिए स्पेशल मैं मेडिसिन एक बना के दूंगी। जो आपकी प्रॉब्लम है बहुत रेयर है, है ना, इतनी जल्दी किसी को ये नहीं ऐसी प्रॉब्लम होती जैसे आपने एकदम बता दिया। तो टाइम के साथ थोड़ी सी बढ़ती जाती है। तो ये हम लोग ये बोलते रहते हैं कि आप अपना थोड़ा सा केयर कर, करते रहो। और दूसरा अपने नाक में बादाम रोगन डालना है।
ठीक है जी।
तो सोचो कि कोई भी चीज़ अगर सूख जाती है तो हम उसको नरिश करते हैं। इसमें एग्जाम्पल छोटा सा दूंगी आपको। जैसे हम लोग कोई भी दाल वगैरह बनाते हैं, हम उसको भिगो लेते हैं,
हाँ जी।
अ, किशमिश है, हम उसको पानी में भिगो के यूज़ करते हैं।
हाँ जी।
तो same is the case with our nerves, हम उनको नरिश करेंगे तो वो अपनी काफ़ी हद तक अपनी नॉर्मल पोजीशन पे आ जाती हैं। तो आपने नरिशमेंट करनी है। स्टीम जो हम लोग लेते हैं, वेपर्स हम लोग कुछ भी गर्म करते हैं, तो वो आपकी नसों को एक तो रिलैक्स करेंगे, ठीक है, और दूसरा जो बादाम रोगन आप डालेंगे वो उ-, उसको दोबारा से लुब्रिकेट करेंगे, आपकी सूख गई है।
ठीक है जी। ठीक है, नाक के ज़रिए डालना है।
नाक में दो दो ड्रॉप्स वो डालनी है स्टीम लेने के बाद, और कोई भी ब्रेन, ब्रेन टॉनिक आप लीजिए,
ठीक है जी।
ठीक है, आप, आपकी प्रॉब्लम काफी हद तक सॉल्व हो जाएगी विद इन वन मंथ।
ठीक है जी।
ठीक है जी, ऑल द बेस्ट.
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जितने भी दर्शक हैं जो ये प्रोग्राम देख रहे हैं, फोन लाइन के द्वारा हमारे साथ जुड़ सकते हैं। टीवी स्क्रीन पर नंबर फ्लैश हो रहे हैं और कैसी भी समस्या हो हमारी आयुर्वेद एक्सपर्ट के सामने रखिए, आपको समाधान अवश्य मिलेगा। तो हम बात कर रहे थे पायस एलिमेंट की और उसमें हम बात कर रहे थे कि जिसे अस्थमा की दिक्कत है तो वो इससे थोड़ा दूर रहें।
हम्म, हम्म, हम्म। वो इसको डायरेक्ट इसके फ्यूम्स को आ, मतलब इनहेल नहीं करेंगे, क्योंकि एकदम से डायरेक्ट करेंगे तो उनके लंग्स उतने ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है कि वो इतनी मेडिसिन का फ्यूम्स को बर्दाश्त कर पाएँ।
हम्म। हम्म।
तो वो घर पे उनके कोई भी जलाता रहे तो with the passage of time within one month और टू मंथ्स वो उनका मतलब मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं उसको क्लेम करना चाहूँगी, बट उनकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक धीरे धीरे अगर वो इनहेलर वगैरह भी ले रहे हैं तो धीरे धीरे वो सब कम हो जाएगी उसकी फ्रीक्वेंसी जो है।
हम्म। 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 जी।
कई बार लोग दस दस बार भी दिन में इनहेलर्स लेते हैं, तो वो सारी चीज़ें with the passage of time कम कम हो जाएगी।
तो मैम ये तो बात थी कि जिन्हें अस्थमा की दिक्कत है वो इससे थोड़ा सा सावधानी बरतें, लेकिन कोई और व्यक्ति उसको जला सकता है और घर में ये सकारात्मक ऊर्जा इससे आपको प्राप्त होने वाली है।
हाँ। हाँ।
तो क्या बच्चे भी इससे थोड़ा दूर रहें?
अ, देखो बच्चों को तो सिर्फ इसलिए भी कह देते हैं ना कि वो हाथ नहीं लगा लें, गर्म होता है ना, तो हाथ नहीं जला ले।
हम्म। लेकिन वैसे बहुत अच्छी है।
वैसे अदरवाइज हाँ नहीं, बच्चों के लिए कोई दिक्कत नहीं है इसमें।
जी।
हाँ बस थोड़ा सा अगर अस्थमा वगैरह की या कंजेशन वगैरह की प्रॉब्लम है तो वो एकदम से डायरेक्ट फ्यूम्स नहीं लेने उन्होंने, कोई और जला दे तो घर में वो फ्यूम्स हैं तो कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म। जी। जी।
सिर्फ डायरेक्ट फ्यूमिगेशन के लिए मैं मना कर देती हूँ कई बार, क्योंकि वो इतने पॉजिटिविटी होती है ना, वो पेशेंट उसको नहीं ले पाता उसको।
जी, आपके एलिमेंट में हमने बात की थी कि किस किस इंग्रेडिएंट्स को हमने इस्तेमाल किया, तो आपने बताया था कि पंचगव्य का इस्तेमाल किया गया है, जटाधारी का आपने इस, जटा मानसी का आपने, माफ कीजिएगा, जटा मानसी का इस्तेमाल किया है।
हम्म। जटामांसी, जटामांसी का है।
तो क्या आप हमारे दर्शकों को बताएंगे कि जटा मानसी क्या है?
जटामांसी एक हर्ब होती है, अ, इसका लैटिन नाम में मैं बताती हूँ, नॉर्डोस्टैकिस जटामांसी इसका नाम है।
हम्म। हम्म। जी।
तो जितनी भी डिप्रेशन है ना, हिस्टीरिया पहले बहुत होता था, आज की डेट में वो बहुत ज़्यादा मैनेज हो चुका है, लेडीज़ को पहले हो जाता था।
हम्म। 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 हम्म।
तो जितनी भी ये नर्वस डिसऑर्डर्स हैं हमारे मेंटली जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, वहाँ पे जटामांसी जो है एक मुख्य औषधि एक जो हम लोग यूज़ करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर कोई भी प्रोडक्ट होगा, हमारा ब्रेन टॉनिक कोई भी होगा प्रोडक्ट जो इन चीज़ों को टैकल करता है, तो उसमें जटामांसी एक मेन इंग्रेडिएंट रहता ही रहता है, जितनी भी प्रॉब्लम्स है।
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पे हमने उसको फ्यूमिगेशन के लिए यूज़ किया है, तो वो जो जैसे मेडिसिन हम लोग खा के इफेक्ट करती है, या हम पे उसके जो फ्यूम्स हैं वो डायरेक्ट जब हम लोग इनहेल करते हैं तो वो आपके जो नर्व्स पे आपका एक पॉजिटिव सा इफेक्ट देता है।
हम्म। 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 जी।
धीरे धीरे ये जो अभी हमारे पास कॉलर आए थे उनको डायरेक्ट इसलिए नहीं मैंने ये बताई कि मुझे ये नहीं पता कि उनकी ह-, अ, कितनी प्रॉब्लम है।
हम्म। दिक्कत क्या? हम्म।
अगर मुझे उनकी ये पता हो कि उनको प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा तो then I can recommend.
हम्म।
तो मतलब मैं, अ, हर इंसान को हम लोग ऐसे सीधा हर चीज़ नहीं बताते, तो मतलब उसकी हमें फ्रीक्वेंसी देखनी होती है कि उसकी प्रॉब्लम कितनी ज़्यादा सवियर है, कितनी कम है, उस हिसाब से हम लोग बताते हैं।
जी।
तो लेडीज़ के लिए ये है जो इसके फ्यूम्स हैं, लेडीज़ या जेंट्स का, क्योंकि आज की डेट में एंग्जाइटी और डिप्रेशन तो किसी को भी हो जाता है, थोड़ा सा है ना एनवायरनमेंट उनका थोड़ा चेंज हुआ तो वहीं पे डिप्रेशन आना शुरू हो जाता है।
जी। और इसी के साथ हमारे अगले कॉलर शिमला से निशा हमारे साथ जुड़ गई है।
तो
निशा, अपनी समस्या रखिए। निशा, क्या आप हमें सुन पा रही हैं?
हेलो।
हाँ जी मैम, नमस्कार जी।
नमस्कार मैम। मैम मुझे ना स्पॉन्डोलाइज है और मेरे दोनों हाथ सुन्न हो रहे हैं।
ओके,
हाँ जी। और बाजू में बहुत ज़्यादा दर्द, नेक पे दर्द, बहुत ज़्यादा दर्द हो रही है।
अ, कब से है मैम आपको पेन?
मैम ये मुझे एक डेढ़ साल हो चुका है।
सारे क्रॉनिक पेशेंट। ओके, तो अम, आप वर्किंग हैं?
हाँ जी मैम, मैं वर्किंग हूँ।
तो आपका जो वर्क है वो कुछ ऐसा है जहाँ पे आपकी मूवमेंट बहुत ज़्यादा होती है?
हाँ जी मैम, मेरी दो साल की बेटी है, तो मुझे ज़्यादा प्रॉब्लम इस इससे हुई, जब ये हुई उसके बाद मुझे ज़्यादा दर्द हुई बाजू में और हाथ सुन्न हुए उसके बाद।
अच्छा। अ, हाँ। अ, अभी ना अ, कीर्ति, मैं ना ये चैप्टर बाद में लूँगी आज। अ, मैम आपकी बात का मैं जवाब देती हूँ अभी, एक मिनट है ना। अ, जो पहले, पहले हमारे, अ, जो बड़े बुजुर्ग प्रेगनेंसी के बाद लेडीज़ को हमेशा कहते थे इतनी देर केयर करनी है, तो उस पे पी-, पीछे भी रीज़न होते थे।
हाँ जी ठीक है मैम।
जी।
ये अब इन्होंने ये बताया कि इनकी बेटी हुई उसके बाद इनको, अ, दिक्कत ये हो रही है, तो उस टाइम पे आप सोचो ना, एक दूसरे, अ, बेबी को या दूसरे प्राणी को हम लोग जब सृष्टि में लेके आते हैं तो बॉडी का कितना जोर लगता है ना, तो हर बॉडी का हर पार्ट उसमें इन्वॉल्व होता है।
जी, जी, जी। हम्म। जी बिल्कुल, एक नया जीवन ही देना है।
एक नया जीवन खुद को, माँ को भी मिलता है और पे-, बच्चे को भी मिलता है, तो वो एक तरह से आप सोचो कि उसका भी नया जीवन है, लेडी का भी।
हम्म। जी बिल्कुल।
वहाँ पे धीरे-धीरे आपकी हर चीज़ नॉर्मल चीज़ नॉर्मल स्टेज पे जाएगी।
हम्म।
तो उस टाइम पे पहले पेरेंट्स, अ, म-, मैंने देखा कि बहुत केयर करते थे कि आपने बाहर नहीं जाना, बाहर वाली चीज़ नहीं खानी।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
आज की डेट में थोड़ा सा लापरवाही हो गया, तो उस टाइम पे कुछ भी खाना खा लिया, कुछ भी कर लिया, तो वो ये सारी चीज़ें वहीं से एक्यूमुलेशन शुरू हो जाती है जो दोषों की।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म, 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 हम्म।
एक तो उस टाइम बहुत ज़्यादा प्रिकॉशंस नहीं लेते, प्रेगनेंसी के दौरान भी नहीं लेते।
हम्म।
अ, आने वाले चैप्टर्स में मैं वो ज़रूर गाइड करना चाहूँगी। आज की डेट में लड़कियाँ बहुत लापरवाह होती जा रही हैं, तो उनको बाद में प्रेगनेंसी के टाइम और प्रेगनेंसी के बाद बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं।
जी, जी।
तो जैसे मैम ने ये इनको निशा जी को प्रॉब्लम है तो ये इनकी वहीं से शुरू हुई है ना, अ, हवा लग जाती है, इनकी जो है प्रॉब्लम वातिक है, तो इनको कहीं ना कहीं एक्सपोजर हो गया।
हम्म। हम्म।
और वैसे भी शिमला में रहती हैं तो, तो वहाँ ठंडक भी है, है ना, तो शिमला में थोड़ी सी ठंडक तो रहती है, मॉर्निंग इवनिंग अगर दिन में धूप भी हो जाती है तो मॉर्निंग इवनिंग ठंडक ज़रूर रहती है।
हम्म। हम्म। जी, जी, जी। हम्म।
तो वो ठंडक ने और थोड़ी सी इनके जो एक्सपोजर ने इनको प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। तो इनके लिए जो मेन चीज़ आती है वो, अ, लुब्रिकेशन आती है, वात शामक चिकित्सा इनके लिए यूज़ होगी।
हम्म।
तो मैम आप एक तो आप, अ, मेरे पास कभी आए या नहीं, जब मुझे कॉल कर सकते हैं, तो आपको वात शामक चिकित्सा लेनी है।
हम्म।
आप ऐसे करें, अब तब तक आप अजवाइन, जीरा और मेथे, इन तीनों को मिक्स करके ना आप, आप डेली एक चम्मच आप डेली रात को लेते रहें। इसमें जैसे एक एक पार्ट आपने अजवाइन और जीरा का लेना है, तो मेथे जो हैं आपने पाँच दस दाने ही लेने हैं। तो ये अगर आप डेली करते रहते हैं तो उससे आपकी problem, uh, within means I would say कि विद इन मंथ्स ठीक हो जाएगी इनकी।
जी।
बट लोकल एप्लीकेशन के लिए आपको कोई ना कोई ऑयल यूज़ करना चाहिए और, और, और आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि अभी आपकी एज बहुत ज़्यादा नहीं लग रही और अगर अभी प्रॉब्लम होगी तो आगे जाके बहुत दिक्कत आएगी। तो मैम आप नेक रोटेशन और शोल्डर रोटेशन आप ज़रूर करते रहिए। कॉल शायद कट चुकी है ना।
तो निशा जी को लगता है ये संदेश मिल गया होगा क्योंकि वो हमारा कार्यक्रम देख रही थी तभी वो हमारे साथ जुड़ी थी।
हम्म, हाँ।
और इसी के साथ मैम एक प्रश्न निशा जी के सवाल के बाद मेरे जहन में दोबारा से आया कि जो ये पायस एलिमेंट है, क्या जब महिलाएं प्रे-, अ, प्रेग्नेंट होती हैं तो क्या तब भी ये इस्तेमाल किया जा सकता है?
हाँ। बिल्कुल, अ, Kirti, I will be taking that full chapter.
जी।
मेरा एक गर्भाधान प्रोसेस है हमारा, मैं उस पर वर्क करती हूँ।
जी।
वहाँ पे मैंने क्या किया है, हर महीने के लिए हमारे वहाँ पे वो बहुत इलेबोरेटेड चैप्टर है तो हमें उसमें टाइम लगेगा थोड़ा सा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मैंने हर महीने के हिसाब से जो औषधियाँ चाहिए होती हैं, first trimester, first month, first second month, third month, उस हिसाब से लेडीज़ के लिए मैंने टॉनिक तैयार किए हुए हैं कि आप जो भी मेडिसिन खाते हो उसके साथ साथ आपने ये चीज़ें लेनी है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी।
उस उस टाइम फर्स्ट मंथ में कौन से प्लेनेट का बहुत ज़्यादा पोजीशन स्ट्रांग रहती है, उस हिसाब से मैंने उन लोगों को गाइड किया हुआ है।
हम्म।
तो ये नाइन मंथ्स में हम उनको पूरा गाइड करती हूँ मैं कि so that you are blessed with the you know healthy and considerate child, जो जिसकी हर इंसान को इच्छा होती है कि मेरा बच्चा ऐसा हो वैसा हो, तो जैसा आप बच्चा चाहेंगे आपका बच्चा वैसा होगा, that is for sure.
Healthy child. जी, जी।
अगर आप प्रेगनेंसी के दौरान नहीं, प्रेगनेंसी से एक महीना पहले मुझे मिलना पड़ेगा।
तो यानी कि जी, यानी कि आने वाले कार्यक्रम और भी महत्वपूर्ण आपके लिए साबित हो सकते हैं। जितनी भी महिलाएं हैं जो अपनी ज़िंदगी में एक नई ज़िंदगी और चाहती हैं तो उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं पायस एलिमेंट की। हमें लगता है कि हमें अपने विषय से नहीं भटकना चाहिए।
पायस एलिमेंट्स हाँ।
आज हम पायस एलिमेंट की बात कर रहे हैं। पायस एलिमेंट और किस तरह से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं, क्योंकि अभी हमने बात की कि काफ़ी तरह के रोग दूर हो जाते हैं, सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। इसके अलावा और क्या-क्या फायदे हो सकते हैं जिसके बारे में अभी भी दर्शकों को नहीं पता?
हाँ, इससे देखो ये जो अभी हमने ये भी अ, लिया है प्रेगनेंसी के टाइम, प्रेगनेंसी के टाइम जिन लोगों को मेरे बारे में पता है कि मैं अ, इस ऐसे प्रोडक्ट्स में हूँ, तो वो लोग जैसे प्रेगनेंसी के बाद या प्रेगनेंसी से पहले या इवन के पहले भी ये सारी चीज़ें होती थी, अब भी बहुत लोग करते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे सूतक पातक सबको पता होगा कि सूतक क्या होते हैं, पातक क्या होते हैं, तो उस टाइम पे भी आपको घर को प्योरिफिकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो वहाँ पे भी इन इन प्रोडक्ट्स का बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट मिलता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो आफ्टर प्रेगनेंसी और पूरे उतने दिन तक घर को आप इन मेडिसिन्स के साथ जब पॉजिटिविटी लेके आते हो या क्लीन करते हो, पॉजिटिविटी का यहाँ मतलब आ, सब सोचेंगे मैं किसी और धारणा से कहती हूँ, पॉजिटिविटी यहाँ पे हम लोग लेते हैं कि बैक्टीरिया वायरस फ्री और किसी भी तरीके का वहाँ पे कुछ भी, हाँ स्वस्थ रहेंगे तो वैसे ही हाँ वाइब्स अपने आप ही पॉजिटिव हो जाती हैं।
और अगर वैसे भी घर के सभी सदस्य स्वस्थ रहेंगे तो पॉजिटिव वाइब्स अपने आप आएंगे। जी।
तो क्लीन एनवायरनमेंट जो हमें मिलता है वो बेबी के होने के बाद या घर में किसी की भगवान ना करे डेथ हो जाती है तो उसके बाद भी इससे फ्यूमिगेट हम लोग करने को बोलते हैं, सो दैट क्योंकि
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। क्योंकि वैसे भी देखा जाता है कि अगर घर में किसी की डेथ हो जाती है तो उसके बाद भी कई घरों में आज भी ये प्रचलन है कि जो गोबर के उपले होते हैं उसके ऊपर गूगल जलाया जाता है या फिर राई घर पे छिड़की जाती है, तो कहीं ना कहीं इसका जो ताल्लुकात है वो हमारी संस्कृति से भी जुड़ा है।
हम्म, हाँ। इसका संस्कृति से भी जुड़ा है, इसका इन्हीं चीज़ों के साथ हमारा जो है अ, क्योंकि मुझे याद है कि छोटे जब होते थे हम लोग, हमारी मेरी जो दादी थी ना, वो दादी मम्मा मेरे, वो उपला ले लेते थे, उस टाइम चूल्हे यूज़ होते थे, उपला लेके उस पर उन्होंने जटामांसी और राई, अजवाइन, ये सारी चीज़ें उन्होंने पूरे घर को वो धुनी देते थे।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो जब बड़े हुए तो कहीं ना कहीं वो चीज़ें आपके दिमाग में बैठ जाती हैं। तो मुझे लगा जब भी घर में कुछ कुछ छोटी सी प्रॉब्लम होती तो लगता था ओहो ये लगता है कुछ कुछ घर में नेगेटिव सा आ गया, या कई बार होता है ना we call it the devil eye और ये सारी चीज़ें, मतलब हर चीज़ का मैं ये ये सारी चीज़ें लोग सोचेंगे मैं डॉक्टर हूँ तो मैं ऐसी बातें कर रही हूँ, इट्स नॉट लाइक दैट.
हम्म, हम्म,
हमारी जो आयुर्वेद में जो ट्रीटमेंट भी हम लोग करते हैं ना, बहुत सारे लोग सोचेंगे वो कहाँ, तो हमारी आ, तीन लेवल पे हम लोग ट्रीटमेंट करते हैं उसको।
हम्म।
आध्यात्मिक लेवल पे, आध्यात्मिक आपकी हो जाती है, आदि दैविक, आदि भौतिक और आध्यात्मिक।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपका मेंटल लेवल क्या है?
तो यानी कि ये जो तीन लेवल हैं इसके बारे में अगर हम कल विस्तार से चर्चा करें तो बहुत ज़्यादा आपके लिए भी महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि अभी वक्त की कमी है।
हाँ बिल्कुल।
और इसी के साथ आज के कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।
Thank you.